हेलो गाइड्स op_electronics में सौ दोस्तों, कैसे हो दोस्तों? आशा को तो बहुत अच्छे होंगे, अच्छी रहोगी। तो आज जो आप लोग देख रहे हैं ना, सैमसंग का टीवी है, यानी सैमसंग का जो किट देख रहे हैं आप लोग, इसमें problem क्या हो रहा है, इसका ऑलवेज एस टी हो रहा है, ठीक है। यानी एस टी क्या हो रहा है, ऑलवेज यानी ब्लिंक कर रहा है, एस टी ब्लिंक कर रहा है, ब्लिंक करके करके एस टी होता है, ठीक है। एस टी हो रहा है और ऑफ हो रहा है, फिर एस टी हो रहा है, फिर ऑफ हो रहा है। तो दोस्तों ऐसा problem अगर आपके सामने आए तो आप लोग कैसे इसको रिपेयर कर सकते हैं, तो इसी टॉपिक के ऊपर मैं आज वीडियो लेके आया हूँ। तो आप लोग पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा, तभी आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज़ आप लोगों को मालूम पड़ेगा कि आपके सामने भी अगर ऐसा फॉल्ट आए तो आप कैसे इसको रिपेयर कर सकते हैं। तो चलिए फर्स्ट टाइम एक मल्टीमीटर की ज़रूरत पड़ेगी काम करने के लिए। मल्टीमीटर को डीसी 200 के रेंज पे सिलेक्ट कर लेता हूँ और 200 के रेंज पे सिलेक्ट करने के बाद अभी क्या करने वाला हूँ मैं, अभी कुछ वोल्टेज मेजर करने वाला हूँ, पावर सेक्शन का नहीं, यानी कोल्ड एरिया का, सेकेंडरी, प्राइमरी का नहीं, सेकेंडरी सेक्शन में। तो सेकेंडरी सेक्शन में फर्स्ट टाइम क्या वोल्टेज चेक करने वाला हूँ, वो है 180 सप्लाई वोल्टेज, यानी आप लोगों को दिखाने के लिए कि एस टी का हालत देखिए क्या हो रहा है। तो देखिए 180 वोल्टेज फ्लैक्चुएट हो रहा है। तो फ्लैक्चुएट इसलिए होता है कि एस टी चालू ऑफ, चालू ऑफ, यानी ऑन ऑफ हो रहा है, ठीक है। ऑटोमेटिक ही एस टी जो है ऑन ऑफ हो रहा है। ये कहाँ से हो रहा है ऑन ऑफ, यानी स्टैंड बाई तो इधर रिलीज ओके है, लेकिन स्टैंड बाई रिलीज ओके है, लेकिन एस टी में, एस टी फंक्शन में फॉल्ट है। यानी एस टी जो आईसी जो वर्क करेगा ना, तो वो आईसी जो है प्रोसेसर वर्क ठीक से नहीं कर पा रहा है। तो चलिए देख लेता हूँ, यहाँ पे भी देखिए 180 का लाइन जो बेस बोर्ड में जाता है वहाँ पे भी एक ही लाइन है, और यहाँ पे भी problem सिर्फ ए, एक ही दिख रहा है कि एस टी जो है वो फ्लैक्चर्ड हो रहा है। तो फ्लैक्चर्ड हो रहा है इसलिए यहाँ पे जो मेन आईसी है आप लोगों को देख लेना है। मेन आईसी में एक वोल्ट रहता है, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट वोल्टेज होता है, 8 वोल्टेज, ठीक है। ये 8 वोल्टेज आप लोगों को कहाँ पे मिलेगा, तो इस आईसी का 29 नंबर पिन में, यहाँ पे मैं इस जगह पे देखिए माइनस वोल्टेज दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे 8 वोल्टेज होना चाहिए। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे 8 वोल्टेज जब नहीं बनेगा तो सेट कैसे चालू होगा, तो इसीलिए तो problem हो रहा है। यहाँ पे देखिए 8 वोल्ट होगा, उसकी जगह पे माइनस जीरो फोर वोल्टेज दिख रहा है। ओके, तो चलिए फॉल्ट पकड़ में आ गया, नहीं फॉल्ट को समझ गए कि problem कहाँ पे है। तो चलिए आप देखते हैं 8 वोल्टेज कहाँ से आता है यहाँ पे, ठीक है। फॉलो कीजिए जो मैं बात बोल रहा हूँ, इसको समझिए अच्छा से, तो आप लोगों को जानकारी बहुत आसान हो जाएगा। वहाँ पे 8 वोल्ट कहाँ से जाता है इसको देखना है। तो जहाँ से आता है यहाँ पे 8 वोल्ट, वो है एस टी फंक्शन से आता है वोल्टेज, जो वर्टिकल सप्लाई। तो देखिए वर्टिकल सप्लाई में जो प्लस वोल्टेज है ना, वो वोल्टेज देखिए माइनस वोल्टेज तो सही है, माइनस वोल्टेज जो है 16 वोल्ट सही है, लेकिन पॉजिटिव जो वोल्ट है देखिए माइनस ज़ीरो पॉइंट थ्री ऐसा ही वोल्टेज दिख रहा है जो उस आईसी के पिन में दिख रहा था। तो दोस्तों ये वोल्टेज कहाँ पे कहाँ से आता है ये चलिए देख लेता हूँ फर्स्ट टाइम। तो देखिए फर्स्ट टाइम तो ये वोल्टेज आता है हमारा जो एस टी है, एस टी जैसे ही चालू होगा वैसे ही क्या होगा, एक 16 वोल्ट वो पास करेगा लाइन, और 16 वोल्ट जब पास करेगा तब प्रोसेसर से क्या होगा, एक फीडबैक पल्स आएगा और पल्स आने के बाद क्या होगा, ये आउटपुट ट्रांजिस्टर स्विचिंग होगा और एस टी सही से बनेगा। लेकिन उसी लाइन में गड़बड़ है, इसलिए एस टी वर्क नहीं कर पा रहा है, यानी आई सी ठीक से वर्क नहीं करेगा तो एस टी भी नहीं करेगा, सिंपल सी बात है। तो देखिए अब कहाँ पे problem कहाँ पे है ये देखिए। तो देखिए एस टी से जो प्लस वोल्टेज निकलता है वर्टिकल आईसी के लिए, वहीं पे ही problem दिख रहा है। तो चलिए इसको देखने के लिए बहुत अच्छा से आप लोगों को समझा रहा हूँ। देखिए बीप रेंज पे रख लीजिए मल्टीमीटर को, और बीप रेंज पे मल्टीमीटर को रखने के बाद देखिए यहाँ से ये जो लाइन है ना, यहाँ से, क्योंकि यहाँ पे वोल्टेज मिल रहा है लेकिन वहाँ पे नहीं मिल रहा है। देखिए इस जगह पे नहीं मिल रहा है, लेकिन एक ही लाइन है, यहाँ पे कोई भी रेजिस्टेंस है ना डायोड है, कुछ नहीं है, बस लाइन है यहाँ पे। फिर भी क्या हो रहा है, देखिए क्वांटिटी नहीं आ रहा है। ओके, देखिए यहाँ पे कुछ भी ओम्स शो नहीं हो रहा है, हालांकि ये लाइन एक ही है। तो चलिए इस लाइन पे कहीं ना कहीं क्रैक हो चुका है या तो फिर लाइन डैम्प हो चुका है, जिसके कारण से क्या हुआ है, इसका कनेक्शन टूट गया, यानी इसका जो सप्लाई है, लाइन है, वो लाइन किसी भी वजह से क्या हुआ है, डिस्कनेक्टेड हो गया है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, वोल्टेज जो है वो नहीं आईसी तक पहुंच पा रहा है। अब देखिए इस लाइन में क्या करने वाला हूँ, यहाँ पे एक वायर ले लिया और वायर लेके इस जगह से मैं सोल्डर कर दूंगा वायर को पॉजिटिव लाइन के साथ। देखिए दोस्तों बहुत ध्यान से देखिए, समझने वाली फॉल्ट है और बहुत मतलब क्रिटिकल फॉल्ट है, मैं बहुत आसानी से आप लोगों को दिखा रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैं इसको सोल्डर कर दिया और सोल्डर करने के बाद अभी मैं लाइन दूंगा, उससे पहले आप लोगों को वोल्टेज मेजर करके दिखाऊंगा कि पहले क्या वोल्टेज बन रहा था, अभी क्या वोल्टेज है। देखिए चलिए मैं लाइन दे दिया सेट पे और सेट अभी जो है रनिंग हो चुका है। चलिए आप वोल्टेज देख लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं कॉमन ले लिया ग्राउंड का और इस जगह पे देखेंगे जो वोल्टेज नहीं आ रहा था, देखिए 16 वोल्ट प्लस वोल्टेज आ चुका है। ओके दोस्तों, तो problem जो है देखिए अब यहाँ पे देखिए 8 वोल्ट देखूंगा तो यहाँ पे देखिए 8, पहले क्या आ रहा था minus zero point three two voltage दिख रहा था, लेकिन यहाँ पे देखिए पूरा सेवन एट वोल्टेज पूरा एकदम क्लियरली आ चुका है, ठीक है, परफेक्टली आ चुका है 8 वोल्ट। और देखिए वर्टिकल आईसी में सप्लाई वोल्टेज पंद्रह वोल्ट सोलह वोल्ट वो भी हमारा सही है। और देखिए अभी जो एस टी का वोल्टेज है ना, ज़्यादा फ्लैक्चर नहीं हो रहा है, देखिए रुक गया है 99। ओके, तो यहाँ पे देखिए सारे वोल्टेज जो मैं आप लोगों को दिखाया, सारे वोल्टेज जो है अभी सही हो गया, वर्टिकल सप्लाई वोल्टेज भी सही हो गया। तो चलिए आप, आप लोगों को मैं इसको कनेक्शन करके यानी पिक्चर ट्यूब में कनेक्शन करके आप लोगों को इसका स्क्रीन दिखाता हूँ कि स्क्रीन सेट जो है ये चालू होता है कि नहीं। तो चलिए दोस्तों सामने शीशा है और शीशे में आप लोगों को दिखा देता हूँ। देखिए फॉलो कीजिए, टीवी चालू हो रहा है और देखिए दोस्तों ब्लू बैक स्क्रीन आ चुका है। ओके, तो देखिए आप लोग कैसे इसका problem सॉल्यूशन हुआ। तो बस देखते रहें ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। तब तक।